वीजे ले लो वीजे ले लो वीजे ले लो भाई आपको कौन सा वीजा चाहिए और आपको और आपको कौन सा वीजा चाहिए भाई जल्दी बताएं जल्दी बताएं थोड़े से रह गए हैं सारे बिग गए हैं कुछ बहुत हॉट वीजे थे वो मैंने फ्रिज में रखे हैं ठंडे हो जाएं फिर आपको देता हूँ मैं हूँ करीम वीजावला तो जल्दी से बताएं भाई कौन से वीजे जाएं जल्दी करिएगा प्लीज टाइम बहुत कम है मुझे थोड़ दे पहले कॉल भी आई थी अमेरिकन अमबसी से भी उन्हों ने कहा जी आपके दो दरजन वीजे रेडी हैं आपके ले जाएं और क्योंकि मैं पिछली बार जब गया था तो मैंने एक दरजन लिये थे लेकिन वो जल्दी बिग गए तो फिर उन्हों ने कहा ज जो थे वो तो छे दरजन चले गए शेंजन वाले थोड़े सख्त हैं उनने का जी हम आपको पहले छे देंगे आजमाएंगे अगर आप सही बेच लेते हैं तो फिर आपको और वीजे देंगे तो मैंने का ठीक है कोई बात नहीं तो आपकी दूआँ से सारे मेरे वीजे बि करेंगे सारे हैं असलाम अलेकम करीम करीम वीजे वाला सौरी करीम ट्रेवल एडवाइजर से वीजे वाला जिस जोक वो इसलिए था कि आपको कुछ मैं समझाना चाहरा था कल मिरे पासे कॉल आई भाई की तो उनने मुझे बताया कि करीम भाई मेरे साथ ना एक मसला बन गय करेंगा तो मैंने परसू ही आपका कोई एक वीडियो देखी थी तो मैंने का चला आपसर रापता करूं आपको स्टोरी बतानी थी वह यह कि कहने कि मैंने ना इंटरेट पर इसी तरह मेरा भी ऑनलाइन पेज़ है शारी बात है तो इसी तरह और भी काफसर है उनलाइन तो इन्होंने किसी ने लगाई भी थी कोई पोस्त के जी अमेरिका के ना वर्क वीज़े हैं और कोई 300 डॉलर इडवांस में था और इसी तरह कोई कहानी थी उनकी और मेरे खाल में 300 डॉलर इडवांस और कहरते उसके बाद फिर कोई 500 डॉलर था उसके बाद शहेद तो कह आपका पेपर जब निकलाएगा तो कहरें मैंने तो 300 रॉल मैंने का कुछ भी नहीं है 300 रॉल वर्क वीजा मिल रहा है तो मैंने वो दे दिये और उसके बाद जी उनका नंबर बंद है और सारा कुछ कोई कांटेक्ट नहीं हो पा रहा बाद वैसलाम है आपको तो मैं क्या कह सकता हूं इसमें इस तğर आप गार में पास और भी काफी प्यास है लेकिन असल ये बात ब बात पताने का मकस्忙क थे सब को पता यह होगा कि इस तरह की स्कैम फ्रॉड ले ने तो होते रहते हैं कि मुझे भी कहीं लोग कॉल करें पुछते हैं करीम भाई आपके पास कौन से वीजे पड़े हुए है तो मैं सोच तो पड़े हुए है मैंने का यार भी जाके मैंने जो जूतों की दुगान लगा यह से अच्छा मैं वीजों की दुगान लगा लेता कि आप पूछते हैं कि आपके पास कौन से वीजे पढ़े हैं भाई और तो फिर डैफिनेटलि अगर आप ये सवाल पूछेंगे इसका मतलब है कि जिसे आप ये सवाल पूछ रहे हैं उसको ये बात जरूर समझा जाने कि इस बंदे को ये ही नहीं पता कि वीजे की सवाथ पढ़े हैं तो उसने कहना है आओ जी बिसमिल्ला बकरा आगया तो आप खुद अपने आपको यानी अपनी गर्दन आगे करते हैं जी मारे चुरी क्योंकि आप सवाल यहासा पूछ रहे हैं Nikon इस सवाल पे बहुत सारी चीजें डिपन करती हैं कि आप किस तरह सवाल पूछेंगे तो उस तरह जवाब आगगा तो आपको सवाल यह नहीं पूछना चाहिए किसी से भी कि के पास कितने वीजे पढ़े हैं कौन से वीजे पढ़े हैं आप ये पूछें बेतर तरीका जो सबकों मैं रहनुमाई करना चाहरा था मुझसे तो प्लीज मत पूछा करें मुझे बड़ी उलजन होती है मुझसे वह सवाल पूछता है कि आपके पास कौन से करीम भाई वीजे पढ़े हैं क्योंकि अलम्दलल्ला ये बात कफी सरे जो मेरे परवाने फॉल्वर्स हैं या जो माशालला से मेरे पेंच पे काफी हरसे से उनको ये बात समझागे कि ये वीजे किसी पढ़े नहीं होते है और क्योंब बहुत सरे जोग है जिनको इस सीज की रहनुमाई ही नहीं है या इस सीज का पता ही नहीं है बечारे बहुत साधे हैं तो वो बечारे लेख देखते हैं ''चाव वीजे वालावा है तो उसके पास पढ़े होंगे.'' भई वीजे किसी के पास या बहुत आगे चले कि आप मुझे कौन सी वीजे की फाइल प्रिपेयर कर देंगा जाज़द एजिए करते हैं कि फाइल प्रिपेयर करेंगे और आपके हाथ में थमा देंगे आप जाए अमबैसी मुझे तरकी के जिसरा वीजा है मेरा जबसे मैंनों वीडियो बनाई काफ स यह मैं इसको अच्छी तरह कोई स्पेलिंग मिस्टेक ना करूं उसमें कि फार्म फिल करना भी या उसमें भी बहुत सारी चीज़े मैटर करती हैं तो उससे भी वीजे रिजेक्ट और एक्सेप्ट हो जाते हैं तो फार्म आपका मैं सही तरह फिल किया हो स्पेलिंग यह उसकी भी डेट्स मैचिंग हो अकॉर्डिंग तू तो इस सारी चीज़े मेरा काम है उसको सही तरह से ध्यान से स्टडी करके और आपको कमपाईल करके दे देना आपका काम है अपने बाकी डॉक्मेंट्स बैंक सिप्ट मैं मांगता हैं किसी से क्यों वह आपने खुद पेश होंगे सामने मैं नहीं कहीं जा रहा और नहीं किसी के लिए मैं इससरा कुछ करता हूँ तो मैं साफ यह वीडियो में पहले को बता चुका है लेकिन दोबारा इसलिए बता रहा था कि यह कफिसरा लोग मुझते हैं आपकों से वीज़े पढ़ें इसका मतलब अगर मै पेशिया क्या हो गया वेटनाम है कमबोडिया है मैं उनका भी नहीं किसी ओ कहता है हाँ जी ये मेरे पास पढ़े हैं और अभी आप ले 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 जाकर मैं हमेशा यही कहता हूँ जी अपलाइए करेंगे अबसी इने वीज़े दिया तो ठीक है नहीं दिया तो आपके पैसे आया हो जाएगे सीधी सी बात बिल्कुल स्ट्रेट्ट फ़रवर दो टोक किसी को कड़वी लगती है तो लगे लेकिं बात वह है जो सही करनी चाए किसी का नुकसान ना हो मिठी मिठी बातें करके आपका नुकसान करवा दो तो वह उस बेतर है या अगर मैं तो कर भी बात कर कर सकते हैं कौन से वीजे में हमारी रहनमाई कर सकते हैं हम आपकी फीज़ देंगे जायए चो एजा है और बाकि रहने फीज़ कोणके हम पहला हुआं पहला है जरा हम ङाएं से पहला हुआ है किसी वीफीज फुछ जमाय करें और अफृज किसी एजएंट से किसी भी किसी भी करवा ले बहुत सारे माशाला अच्छ अच्छ काबिल एजुमा जुमा जुमा दस दिन으면 आया हूं 10-10 साल, 15 साल पुराने और सबसे बड़ी बात है, मैं उनको सलाम करता हूँ सीरिसली, जो इतने अर्से से बैठे हुए हैं और अच्छा काम कर रहे हैं सलूट आप सब, सब एजेंट्स भाईउं को कि जो इतना अच्छा काम कर रहे हैं आपके काम में और परकट डाले आपनों थे, तो मैं भी शायद आगया मतलब इंस्पायर होके आप लोगों से और इस तरह बच्छा काम करते रहें तो ये सिर्फ उनके लिए था जो बिसकली सही काम नहीं कर रहे हैं उनके लिए भी मैं दुआ करता हूँ कहते हैं कि बुरे के लिए भी दुश्मन के लिए दुआ करने चाहिए आए उन सब के लिए हम दुआ करते हैं जो सही रास्ते पे नहीं है ये मतलब स्कैम्स कर रहे हैं, फ्रॉड कर रहे हैं तो शायद मैं कही बार सोचता हूँ कि या शायद उनके पास कोई रस्ता नहीं है और पैसा कमाने का या नहीं हो सकता है कि उनको कोई इनकी तालिम इतनी ना हो उनका हुनर इतना ना हो तो बस शुरू से शायद वो इस काम में है तो यही इस तरह काम कर रहे हैं तो हमें उनके लिए दूए करनेही जाए, कि बावतं के निये कोई बहतर रिजक वसीला पैदा करें ताकि आप ये काम छोड़ें करमें हुआने के शुरू करते हैं इसल्रीया भी दूए कईकला के लिए भी आप किई अथा कीछा हिरना व्यंदा ही कि अथि तो ये एक हमारा इमान है सब मुस्लमानों का तो आप से भी सब के रिक्वेस्ट है कि यानि कम से कम अपने सवाल सीदे करेंगे ना तो आप नुकसान से बच जाएंगे तो थैंक यू सो मच यही थोड़ा सी में रिमानी करने नी क्योंके कल वो भाई का मैसेज जाए उनके का मेरा 300 डॉलर चला गया तो फिर उनको भी समझा रहा था मैंने का यह आपकी वज़ा है इसकी वज़ा यह कि आप खुद है आपको जल्दी होती है जाने की अच्छा दूसरा यह भी यह कहीं भाई का भाई कहते हैं उससे भी बड़ा वीज़ा वर्क वीज़ा लेने के चकर में भाग रहे होते हैं लोग के पीछे थोड़ा सत्थ हाँ दुबई, सौदिया, मलेशिया इनके मिल जाते हैं क्योंके यह एक नॉर्मल कंट्रीज है लेकिन मैं अमेरिका और कैनिडा और स्टीले की बात कर रहे हैं वहां के वर्क वीज़ा आई कि आपने और तो तूरिस वीज़ा नहीं मिलता वर्क वीज़ा कहा मिलेगा तो थोड़ा सा ख्याल किया करें, अपने पैसे, अपना टाइम बचाएं, थोड़ा सी सही रिसर्च करें, इसलिए मैं कहता हूँ हमेशा, कि इंटरेट का पैकेज करा लिया करें, गूगल करें, यूटूब पे देखें, इतनी वीडियो पड़ी है, खुद आप समझदार है, माशारला, तो आप देख सकते हैं, कौन सही बात कर रहा है, कौन गलत है, क्या मैं इसको पैसे दूँ या ना दूँ, इसलिए सोच लिया करें, राइट, थैक्यों सो मच, प्लीज, वीजे ले ले लीजिगा मेरे से, अभी भी थोड़े बागी है, तो ख्यार अनिवेश, द बना लूँ, वीडियो बना लूँ, तो मैं, रैंडम्स का मतलब होता है, आप शाद आपको पता ही होगा, तो रैंडम्स के नाम से मैं रख लिया, तो उसको जूँ सब्स्राइब कर ले, बेल का बटन बात देख रहें, ता कि आपको नमजीद अपडेट्स मिलती रहें, मि अलाफस, तैक यू सो मुच